नमस्कार बच्चों, आज हम व्यवसायिक अध्ययन की पहली पुस्तक का पांचवा अध्याय शुरू करने जा रहे हैं। अध्याय का नाम है संगठन। बच्चों, आप अपने व्यवसायिक अध्ययन में इस बार प्रबंधन से जुड़ी हुई बारीकियों को सीख रहे हैं। आपने पहले पढ़ा है कि प्रबंधन एक लंबी प्रक्रिया है, इसके अंदर प्रबंधक को कई कार्य करने पड़ते हैं। प्रबंधन के कार्यों को मुख्यतः पाँच श्रेणियों में बांटा गया है, जिनमें से पहला कार्य आपने पढ़ा नियोजन के रूप में। नियोजन में आपने पढ़ा कि एक प्रबंधक भविष्य में किन उद्देश्यों की पूर्ति करना चाहता है, उनके अनुसार वह विकल्पों का चयन करके भविष्य के बारे में कुछ मान्यताएँ लेकर अपने क्रियाकलापों को नियोजित करता है, उसमें अनिवार्य साधन या पूंजी लगाता है। वह यह कोशिश करता है कि कैसे व्यवसाय के उद्देश्यों को पूरा किया जाए। नियोजन प्रबंधक के कार्यों की शुरुआत भर होती है। नियोजन करते वक्त जब एक नियोजक या प्रबंधक उद्देश्य प्राप्ति के लिए विभिन्न विकल्पों पर गौर करता है, सामने उपलब्ध विकल्पों के अच्छाइयों व कमियों को आंकता है, उनका आकलन करता है, यह देखने की कोशिश करता है कि कौन से विकल्प में क्या लाभ व क्या हानि हो सकती है। वह इसके आधार पर सर्वश्रेष्ठ विकल्प का चयन करके जब एक प्रबंधक उस विकल्प को क्रियान्वित करने जाता है तो वहाँ पर आ जाते हैं उसके अन्य कार्य, जिनमें से पहला नंबर है संगठन के कार्य का। अर्थात संगठन नियोजन के तुरंत बाद प्रबंधक के कार्यों की श्रेणी में आने वाला कार्य है। नियोजन हो जाने के बाद यह तो निर्धारित हो चुका है कि हमारा उद्देश्य क्या है, हम क्या पाना चाहते हैं, उसे पाने के लिए हमने कौन सा विकल्प चुना है। अब बारी है उस विकल्प या उस कार्य को करने के लिए जरूरी संरचना तैयार करना, फिर आगे जाके उसमें जरूरी संख्या में कर्मचारियों को रखना, उनसे काम करवाना आदि। संगठन की प्रक्रिया में हम अपने व्यवसाय या अपने किसी विशेष प्रोजेक्ट आदि के लिए एक संरचना तैयार करने का कार्य करते हैं कि कौन किस तरह के कार्यों को करेगा, कार्यों को कैसे बांटा जाए, किस तरह के कार्य में कितने लोग हों, लोगों के बीच आपस में क्या संबंध हो।
इस अध्याय को औपचारिक रूप से शुरू करने से पहले आइए एक छोटा सा उदाहरण भी ले लेते हैं। आप सभी के विद्यालयों में विद्यालय का वार्षिक उत्सव या इस तरह के अन्य कई उत्सव होते होंगे जिन्हें आप बड़े उत्साह से, बड़ी खुशी से, हर्षोल्लास से मनाते होंगे। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि यह उत्सव किस प्रकार मनाए जाते हैं, इनका प्रबंधन किस प्रकार किया जाता है, इनके पीछे के कार्य किस प्रकार से होते हैं? यदि आप में से किसी ने कभी ऐसे किसी उत्सव की कार्य समिति का हिस्सा रहकर अनुभव किया हो या देखा भी हो, तो आपने देखा होगा कि विद्यालय के उत्सवों में भी संपूर्ण कार्यों को अलग-अलग ग्रुप या वर्गों में विभाजित किया जाता है। जैसे खाद्य समिति वर्ग या ग्रुप, सजावट समिति, टिकट समिति आदि अपने-अपने कार्य करते हैं। अलग-अलग ग्रुप या वर्गों में लोगों को रखा जाता है, उनकी जिम्मेदारियाँ तय की जाती हैं, वो किसके प्रति उत्तरदायी हैं ये भी तय किया जाता है। फिर अलग-अलग ये वर्ग या ग्रुप मिलकर अपने-अपने कार्य करते हैं, मिलकर ये कोशिश करते हैं कि जो हमारा उद्देश्य है कि एक अच्छा उत्सव तैयार करके दें, वो पूरा हो सके। हर कार्य के लिए प्रभारी को नियुक्त किया जाता है जो अपने नेतृत्व में कार्य कराता है और कोशिश करता है कि उद्देश्यों की प्राप्ति हो। तो जिस प्रकार विद्यालय के उत्सव में इतना कुछ किया जाता है, उसी प्रकार व्यवसाय में भी जो हमारा उद्देश्य है उसके लिए जो हमें कार्य या प्रोजेक्ट या कार्यक्रम मिला है, उसके अंदर भी हम ऐसे ही कार्यों का विभाजन करते हैं, हम कार्यों को वर्गीकृत करते हैं, लोगों के बीच उत्तरदायित्व स्थापित करते हैं और मिलकर फिर कार्य को पूरा करके उद्देश्य प्राप्ति की कोशिश करते हैं। यदि थियो हेमन की परिभाषा को देखा जाए तो उनकी परिभाषा के अनुसार संगठन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा उपक्रम के कार्यों को परिभाषित व वर्गीकृत किया जाता है, उन्हें विभिन्न व्यक्तियों को सौंपकर उनके अधिकार संबंधों को निश्चित किया जाता है। तो चाहे आप हेमन की परिभाषा को देखें या हमारे विद्यालय के उदाहरण को देखें, एक मूलभूत बात जो निकल कर आ रही है वो यह है कि संगठन में जो भी हमारे पास कार्य है उन सभी को परिभाषित करके, वर्गीकृत करके, लोगों को सौंप कर उनके अधिकारों को सुनिश्चित किया जाता है। इस प्रक्रिया को ही संगठन का नाम दिया जाता है। तो क्योंकि संगठन एक प्रक्रिया है तो इसके चरणबद्ध तरीके से कुछ कदम होंगे। आइए इसके उन चार कदमों की चर्चा करें। संगठन की प्रक्रिया में सबसे पहला कार्य है या कदम है कार्य की पहचान या विभाजन।
मान लीजिए आपके सामने एक बड़ा कार्य है, जैसे कि विद्यालय के उत्सव की मैंने बात की। व्यवसायिक तौर पे भी मान सकते हैं कि आपके सामने कोई प्रोजेक्ट है या कोई कार्यक्रम है, आपको नई ब्रांच या शाखा खोलनी है, इस तरह का कोई भी एक कार्य आपने निर्धारित किया। अब उस बड़े कार्य को करने के लिए आपको कई सारे उसके अंदर के छोटे कार्य करने पड़ते हैं। सभी कार्य एक व्यक्ति तो नहीं कर सकते, इसलिए उसके अंदर आने वाले छोटे-छोटे कार्यों को पहचाना जाएगा। पहले पहले आप देखेंगे कि उस बड़े कार्य को करने के लिए उसके अंदर क्या-क्या छोटे-छोटे कार्य आपको करने हैं। उनको पहचानने के बाद आप उनको विभाजित करेंगे। विभाजित करने का अर्थ है आप ये देखेंगे कि कौन से कार्य अलग है, जो अलग है उन्हें आप अलग कर देंगे, जो एक जैसे उन्हें एक साथ एक समूह या ग्रुप में रखेंगे। इस प्रकार आप संगठन की प्रक्रिया का पहला चरण पूरा कर लेंगे कि कार्यों को पहचाना व उनका विभाजन कर देना। अब जब आपने कार्यों को विभाजित कर दिया तो यहां आ जाएगा दूसरा कदम। अब आप देखेंगे कि जो अलग-अलग कार्य आपने किए उनमें से जो कार्य एक जैसे हैं, क्यों ना उन्हें एक विभाग का नाम दे दिया जाए, ऐसे अलग-अलग विभाग तैयार कर दिए जाएं ताकि एक विभाग की जिम्मेदारी किसी को सौंपी जाए, अलग-अलग विभाग अलग-अलग लोग संभालें, प्रभारी बने उसके, वो अपने विभाग के कार्यों को करते करते संगठन या व्यवसाय के उद्देश्यों को पूरा करने की तरफ भी अग्रसर हों। यानी दूसरा कदम है विभाग तैयार करना, विभागीकरण करना, जो कि तभी हो सकता है जब पहला कदम उठाया जा चुका है। यानी अगर कार्य हमने बांट दिए, विभाजित कर दिए, तो हम दूसरे कदम में उनको विभागों में वर्गीकृत कर देंगे। अब विभाग तैयार होने के बाद आएगा तीसरा कदम। तीसरे कदम में आप हर एक विभाग के अंदर अलग-अलग पदों के अनुसार कर्तव्यों का निर्धारण करेंगे कि जो विभाग का प्रबंधक है उसके क्या कार्य है, उसके नीचे के पर्यवेक्षक के क्या कार्य हैं, कर्मचारियों के क्या कार्य हैं। तो आप सभी के कर्तव्यों या कार्यों का निर्धारण करेंगे। जब सबके कर्तव्य या कार्य निर्धारित हो जाएं तो फिर आएगा चौथा कदम, जहां पर आप रिपोर्टिंग संबंधों की स्थापना करेंगे। यानी अब यह देखा जाएगा कि विभाग के अंदर कौन किसके प्रति जवाबदेह है। एक कर्मचारी क्या सुपरवाइजर के प्रति जवाबदेह है, फिर क्या सुपरवाइजर अपने ऊपर प्रबंधक यानी मैनेजर के प्रति जवाबदेह है, फिर क्या विभागों के मैनेजर कंपनी के डायरेक्टर के प्रति जवाबदेह है। तो अपने पूरे संगठन में ये रिपोर्टिंग संबंध की आप स्थापना करेंगे कि कौन किसके ऊपर है, कौन किसके नीचे है, कौन अपने कार्यों के लिए किसके प्रति जिम्मेदार या जवाबदेह है, कौन किससे जवाब मांग सकता है। इस प्रकार का संबंध स्थापित करना बहुत जरूरी है ताकि सबको पता रहे कि किसे किसके अंदर कार्य करना है, किसे किसी समस्या के लिए किसके पास जाना है, कार्य पूरा होने पर किसके पास देना है, ना हो पाने पर किसको जवाब देना है। यह संबंध स्पष्ट रूप से स्थापित करना अनिवार्य है, ताकि कार्यों में कोई बाधा ना आए। इस प्रकार संगठन की प्रक्रिया में चार कदम निकल कर आते हैं। पहला कदम, कार्यों को पहचान कर विभाजित करना। दूसरा कदम अलग अलग कार्यों को फिर विभागों में बांटना। तीसरा कदम, विभागों में लोगों के कर्तव्यों को निर्धारित करना। चौथा कदम, फिर सभी के बीच रिपोर्टिंग संबंध स्थापित करना। यह है संगठन की प्रक्रिया। अब हम इतना कुछ करेंगे तो कुछ लाभ तो होना चाहिए ना। तो संगठन की प्रक्रिया के क्या लाभ है, आइए इस पर चर्चा करते हैं। इतने सारे कदम उठाकर, कार्यों को विभाजित करके, विभाग बनाकर, जिम्मेदारियाँ निश्चित करके हमें क्या फायदा होगा, क्या लाभ होगा, यानी संगठन के क्या महत्व है। सबसे पहली बात, संगठन करने से हमें विशिष्टीकरण के लाभ प्राप्त होते हैं। अर्थात जब हम अलग-अलग कार्यों को अलग-अलग विभागों में बांट देते हैं तो एक विभाग के लोग एक प्रकार का कार्य करते हैं। जब वो एक प्रकार का कार्य करते हैं तो वो उस कार्य को बार-बार करके उसमें विशिष्ट या विशेषज्ञ बन जाते हैं। फिर हर कोई अपने अपने कार्य में विशेषज्ञ है, विशिष्ट रूप से कार्य कर रहा है, कुशल है, तो वह अपने उस कार्य को बहुत अच्छे से कर पाएँगे, जिसका लाभ संगठन या हमारे व्यवसाय को मिलेगा। दूसरा फायदा, कार्य करने के संबंधों का स्पष्टीकरण। संगठन हो जाने के बाद सबको यह पता लग जाता है कि कौन किस विभाग में है, किसके विभाग में कौन शीर्ष पद पर है, कौन उनके अंदर है, किसको किससे काम लेना या काम देना है, किसको किसके प्रति जवाब देना है। ये सारे संबंध स्पष्ट हो जाने से काम में किसी प्रकार की बाधा नहीं आती या बहुत कम आती है। लोग अपना काम करते हैं, वह जिनके प्रति वह जवाबदेह हैं उनको जवाब देते हैं, वो उनसे जवाब मांगते हैं, कार्यों को आकलन करते हैं। तीसरा महत्व या फायदा है संसाधनों का अनुकूलतम उपयोग। अब जब इस प्रकार कार्यों को बांटा जाएगा तो सबसे पहली बात तो कोई भी कार्य दोहराया नहीं जाएगा, यानी ऐसा नहीं होगा, कोई कंफ्यूजन या कोई ऐसी विडंबना उत्पन्न नहीं होगी कि एक ही कार्य को कई लोग कर रहे हैं क्योंकि उन्हें पता ही नहीं है कि किसको कौन सा कार्य करना है। ऐसा नहीं होगा। सभी कार्य बटे हुए हैं, सब लोग अपना कार्य अलग-अलग कर रहे हैं और वो भी विशेषज्ञ बनकर अधिक कुशलता से कर रहे हैं। जब ऐसा होगा तो कार्यों में व्यर्थ कम होगा, वेस्टेज कम होगा, संसाधनों का बेहतर या अनुकूलतम उपयोग हो पाएगा।
चौथा महत्व है प्रभावी प्रशासन। कार्यों को अलग-अलग बांट देने से प्रबंधकों के लिए या कंपनी के शीर्ष पदों पर बैठे लोगों के लिए सभी कार्यों व पूरे संगठन को प्रशासित करना भी आसान हो जाता है, क्योंकि उन्हें पता है कि कौन सा कार्य किसको दिया गया है, किससे उसके लिए जवाब लेना है, यदि कहीं कमी आई तो उसके लिए कौन जिम्मेदार है। सबका काम बंटने की वजह से उनके बीच सामंजस्य स्थापित करना आसान हो जाता है। इसकी वजह से उनके लिए अपने व्यवसाय को प्रभावी ढंग से प्रशासित करना आसान व बेहतर हो जाता है। पांचवा फायदा कर्मचारियों का विकास है। जब कर्मचारी विशेषज्ञ बनेंगे, वो एक कार्य को बार-बार करेंगे, उसको सीखेंगे, तो उस कार्य में बेहतर बन जाएँगे। इससे उनका खुद का भी विकास होगा, वो अपने कार्य को और अच्छे से कर पाएँगे, तो उनकी पदोन्नति होने के भी अवसर बढ़ेंगे, उनको जीवन में कुछ सीखने के अवसर बढ़ेंगे। इससे उनका एक संपूर्ण विकास होने में भी सहायता मिलेगी। वो अंत में संगठन बनाने का एक फायदा व्यवसाय को आगे जाकर अपने आप को विस्तार करने में मिलता है। जिस व्यवसाय में स्पष्ट रूप से कार्य बटे हुए, विभाग बटे हुए, ऐसे व्यवसाय को जब भविष्य में खुद को विस्तार करना होता है, अपनी शाखाएँ खोलनी है, नए उत्पाद लेकर आने हैं, तो ऐसे में कार्य सुचारू रूप से चलने या बटे होने की वजह से नई चीजों को जोड़ना सरल हो जाता है। हमें तंत्र पुनः नहीं बनाने पड़ते, हमारे तंत्र पहले से विकसित हैं, विभाग विकसित हैं, हम आसानी से नए उत्पाद जोड़ सकते हैं या नई शाखाएँ जोड़ सकते हैं। ऐसे में हमें अपने व्यवसाय के विस्तार में भी सहायता मिलती है। तो इस प्रकार हमने देखा कि संगठन के महत्व कई सारे हैं, इसलिए व्यवसाय अपने आप को अच्छे से संगठित करके चलना ही पसंद करते हैं, ताकि यह स्पष्ट रहे कि किसकी क्या जिम्मेदारी है, किसका क्या कार्य है, कौन किसमें विशेषज्ञ बनेगा, कौन किसको करेगा। संगठन की प्रक्रिया करने के बाद इसका जो परिणाम या नतीजा निकल कर आता है वह यह होता है कि व्यवसाय का एक ढांचा तैयार हो जाता है कि कितने विभाग हैं, किस विभाग में किसकी क्या जिम्मेदारी है, कौन किसको जवाब देगा। यानी हम कह सकते हैं कि संगठन का अंतिम उत्पाद व्यवसायिक या संगठनात्मक ढांचा है। अब यह पाया गया है कि व्यवसायों के ढांचे मूलतः दो प्रकार के होते हैं, एक कार्यात्मक ढांचा व दूसरा प्रभागीय ढांचा। कार्यात्मक ढांचे के अंदर व्यवसाय अपने विभाग कार्यों के अनुसार बनाते हैं।
ऐसा उन व्यवसायों में ज़्यादा पाया जाता है जहाँ पर उत्पादों की संख्या, अलग-अलग उत्पादों की संख्या कम होती है, यानी वो कई तरह के उत्पादों में काम नहीं कर रहे, वो कुछ एक दो एक मिलते जुलते उत्पादों में काम कर रहे हैं। ऐसे में क्योंकि उनके उत्पादों की निर्माण की प्रक्रियाएँ, उत्पादन की प्रक्रियाएँ लगभग एक समान है, कच्चा माल लगभग एक समान है, उसके लिए उत्पादन के लिए जो ज्ञान चाहिए वो लगभग एक जैसा चाहिए, तो ऐसे में ऐसे संगठन कार्यों के आधार पर विभाग तैयार कर देते हैं। अलग-अलग कार्यों के अलग-अलग विभाग बनाए जाते हैं, जैसे क्रय विभाग, उत्पादन विभाग, विपणन यानी मार्केटिंग विभाग, मानव संसाधन विभाग, इस तरह के अलग-अलग कार्यों के रूप में विभागों को बांटा जाता है। और जब इस तरह का वर्गीकरण या ढांचा तैयार होता है तो इसे हम कार्यात्मक ढांचा कहते हैं, जो कि नाम से ही खुद आपको बता देगा कि यह ढांचा वह ढांचा है जो कार्यों के अनुरूप, कार्यों के अनुसार विभाग बनाकर बनाया गया है। और एक महत्वपूर्ण बात जो मैंने आपको बताई वो ये ध्यान रखना है कि ऐसा ढांचा ऐसे व्यवसायों में सफल होता है या ज्यादा उपयोग किया जाता है जहाँ उत्पाद बहुत ज्यादा ना हो, मिलते जुलते कुछ उत्पाद हो, तो ऐसे व्यवसाय कार्यों के आधार पर अपने ढांचे को तैयार कर सकते हैं। अब इस प्रकार के ढांचों में जो विभाग बनते हैं वो कार्यों के अनुसार बनते हैं। तो ऐसे में एक विभाग का प्रबंधक या उसके अंदर के कर्मचारी एक प्रकार के कार्य को ही करते हैं, तो वो उस कार्य में निरंतर विशेषज्ञ हो जाते हैं। हर विभाग के कर्मचारी या प्रबंधक अपने विभाग के उस कार्य में विशेषज्ञ हो जाते हैं। जैसे मार्केटिंग डिपार्टमेंट यानी विपणन विभाग के कर्मचारी मार्केटिंग में एक्सपर्ट हो जाएँगे, वित्त विभाग के वित्त यानी फाइनेंस में एक्सपर्ट हो जाएँगे। तो हर कोई अपने उस विशेष कार्य में एक्सपर्ट यानी विशेषज्ञ बन जाता है, जिससे व्यवसाय में विशिष्टीकरण आता है, जिसका लाभ व्यवसाय को मिलता है। कार्यों का दोहरापन नहीं होता, हर कार्य अलग-अलग किया जाता है तो व्यर्थ सामग्रियाँ भी कम होती हैं, व्यर्थ कम होता है तो संसाधनों का बेहतर उपयोग होता है। तो इसलिए इसकी कुछ इन विशेषताओं की वजह से यह ढांचा कई ऐसे छोटे व्यवसायों में जहाँ अधिक उत्पाद ना हो वहाँ अपनाया जाता है। इसके विपरीत जो दूसरे प्रकार का ढांचा है वह है प्रभागीय ढांचा। प्रभागीय ढांचा उन व्यवसायों में अपनाया जाता है जहाँ कई सारे अलग-अलग प्रकार के उत्पादों का निर्माण हो रहा है। उदाहरण के लिए मान लीजिए एक व्यवसाय है जो एक तरफ प्रसाधन यानी कॉस्मेटिक का निर्माण करता है, वहीं परिधान यानी वस्त्रों यानी कपड़ों का निर्माण करता है, पादुका यानी फुटवेयर का निर्माण करता है, वह अन्य लेदर यानी चर्म से जुड़े चमड़े के उत्पादों का निर्माण करता है। तो ऐसे व्यवसाय में हमने क्या देखा, अलग अलग तरह के उत्पाद हैं, उनकी निर्माण प्रक्रिया, कच्चा माल, उससे जुड़े हुए ज्ञान, ये अलग होंगे। जो फुटवेयर यानी जूते चप्पल बनाने में चाहिए वो कपड़े बनाने में नहीं चाहिए या कॉस्मेटिक बनाने में नहीं चाहिए। तो अलग अलग उत्पाद होने के कारण ऐसे व्यवसाय हर उत्पाद को ही एक अलग विभाग बना देते हैं, ताकि उस उत्पाद का काम उस विभाग द्वारा ध्यान से अलग से किया जाए। यानी प्रभागीय ढांचे में पहली बात तो यह ढांचा ऐसे व्यवसायों में पालन किया जाता है जहां अलग-अलग तरह के उत्पाद हो। दूसरा, इस ढांचे में सबसे पहले उत्पाद के आधार पर विभाग बनाए जाते हैं। जैसे कि आपके सामने स्क्रीन पर है कि इस तरह के व्यवसायों में सबसे ऊपर प्रबंध संचालक आ गया, उसके नीचे चार विभाग जो आप देख रहे हैं वो उत्पाद के नाम पर है। तो हमने उत्पादों के नाम पर चार विभाग बना दिए। लेकिन अब यहां गौर करने वाली बात यह है कि प्रभागीय ढांचा बनाने के बाद भी, उत्पाद के आधार पर अलग-अलग विभाग बनाने के बाद भी, अब हर उस उत्पाद के विभाग में कई कार्य होंगे। वहां पर क्रय भी होगा, उत्पादन भी होगा, मानव संसाधन भी होगा, विपणन भी होगा। तो कई कार्य हर उत्पाद के विभाग में होंगे। तो ऐसे में हर उत्पाद के विभाग के अंदर कार्यात्मक विभाग भी बनेंगे। यानी कार्यात्मक विभाग या ढांचा तो मूल है। जब व्यवसाय छोटा हो तब वो केवल कार्यात्मक ढांचा अपनाते हैं। व्यवसाय यदि बड़ा हो जाए, उसके कई उत्पाद हो जाए, तो पहले उत्पादों के आधार पर ढांचा तैयार होता है, फिर हर उत्पाद के अंदर भी कार्यों के हिसाब से विभाग बनाए जाते हैं, यानी कार्यात्मक ढांचा देखा जाता है। ऐसे में एक कमी जो यहां निकल कर आती है वो ये आती है कि एक ही प्रकार के कार्य हर उत्पाद के विभाग के अंदर होंगे। यानी मान लीजिए विपणन विभाग फुटवेयर में भी होगा, कपड़ों में भी होगा, कॉस्मेटिक में भी होगा, मानव संसाधन विभाग भी सब में होगा। तो एक ही जैसे विभाग अलग-अलग उत्पादों के अंदर पाए जाते हैं, तो ऐसा कहा जाता है कि कार्यों का दोहरापन हो रहा है, तो सामग्री, समय आदि की व्यर्थ या वेस्टेज भी हो रही है। अब आइए इन दोनों प्रकार के ढांचों में अंतर करके तुलना करके आज के भाग को खत्म करें। सबसे पहला अंतर यदि देखा जाए तो रचना के आधार पर हमने देखा कि कार्यात्मक संगठन कार्यों पर आधारित होती है, जबकि प्रभागीय संगठन उत्पादन रेखा पर। उत्पादन रेखा का बच्चों अर्थ यह हुआ कि एक जैसे जितने भी उत्पाद हैं उनको एक उत्पादन रेखा या प्रोडक्ट लाइन कहा जाता है। उनके आधार पर कितने अलग-अलग प्रोडक्ट लाइन है हमारे पास, उत्पाद रेखाएं हैं, उनके आधार पर इसके अंदर विभाग बनाए जाते हैं। दूसरा अंतर विशिष्टीकरण का है। कार्यात्मक संगठन में हमने चर्चा की कि कर्मचारी अपने अपने कार्य में या विशेषकर जो प्रबंधक है, वो केवल एक कार्य के बने विभाग का प्रबंधन कर रहे हैं तो वो उस कार्य में विशेषज्ञ या विशिष्टीकरण प्राप्त कर लेते हैं। जबकि प्रभागीय संगठन में, मान लीजिए परिधान विभाग यानी वस्त्र विभाग का जो मुखिया है, वो वस्त्र विभाग का मुखिया है, उसके विभाग के अंदर अलग अलग कार्यों के सभी विभाग हैं जिनको वो देख रहा है। तो वो किसी एक कार्य में विशेषज्ञ नहीं बन रहा है, वो उस उत्पाद के हर कार्य में विशेषज्ञ बन रहा है, यानी वो उत्पाद में विशिष्टीकरण प्राप्त कर रहा है। यानी विभागीय ढांचे में कर्मचारी या प्रबंधक उत्पाद विशिष्टीकरण प्राप्त करते हैं। तीसरा उत्तरदायित्व की यदि बात की जाए तो कार्यात्मक संगठन में किसी एक व्यक्ति या प्रबंधक पर हानि आदि जैसी चीजों का उत्तरदायित्व डालना संभव नहीं हो पाता, क्योंकि एक ही उत्पाद के लिए सभी लोग काम कर रहे हैं। तो किसी समस्या के स्थिति में उसका उत्तरदायित्व किस पर डाला जाए, यह निर्धारित करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन विभागीय ढांचे में यह थोड़ा आसान होता है, क्योंकि एक उत्पाद के लिए एक पूरा विभाग जिम्मेदार है। उस उत्पाद में कोई समस्या या हानि होने पर उस उत्पाद के विभाग के मुखिया या उस विभाग को जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। चौथा अंतर प्रबंधकीय विकास का है। कार्यात्मक ढांचे में प्रबंधकों का विकास करना थोड़ा कठिन होता है, क्योंकि हर प्रबंधक केवल एक कार्य को कर रहा है, वो सभी कार्यों में विशेषज्ञ नहीं बन पाएगा। वो केवल एक कार्य में निपुण हो जाएगा, लेकिन अन्य कार्यों में वो उतना निपुण नहीं होगा। जबकि विभागीय प्रभागीय ढांचे में एक उत्पाद का जो मुखिया या प्रबंधक होता है, वो अपने उत्पाद के अंदर अलग-अलग कार्यों के विभाग बनाकर सभी को देखता है, तो वह उन सभी कार्यों को धीरे-धीरे सीखता है, तो आगे जाकर वो एक ज़्यादा निपुण प्रबंधक बनकर निकलता है। यदि कंपनी को आगे किसी बड़े पद के लिए प्रबंधक चाहिए तो वो इनमें से किसी को आगे भेज सकते हैं, क्योंकि उन्होंने सभी प्रकार के कार्यों को अपने अंदर करवाया या सीखा है। पांचवा अंतर है लागत। जैसा कि हमने पहले भी चर्चा की, कार्यात्मक ढांचे में कार्यों की पुनरावृत्ति ना होने पर या दोहराया ना जाने के कारण उसमें व्यर्थ कम होता है, वो मितव्ययी माना जाता है, यानी कम खर्चीला माना जाता है। जबकि विभागीय ढांचे में एक ही प्रकार के कार्य हर विभाग में होते हैं, तो कार्यों की पुनरावृत्ति होती है, जिसके कारण वहां एक ही कार्य बार-बार होता है, जिसमें कुछ समय या पैसा अधिक व्यर्थ होता है, तो इसमें लागत थोड़ी ज्यादा आती है।
अंत में यदि हम संगठनों की बात करें तो कार्यात्मक ढांचा बहु उत्पादीय कंपनियों के लिए कठिन है। बहु उत्पादीय कंपनियाँ कार्यात्मक ढांचा नहीं ले सकती, जबकि बहु उत्पादीय कंपनियों के लिए प्रभागीय ढांचा बेहतर माना जाता है। तो बच्चों, आज हमने संगठन का अर्थ जाना, उसके प्रक्रिया को समझा, वो देखा कि वो कितना महत्वपूर्ण है किसी भी प्रबंधन या प्रबंधक के लिए। इसके पश्चात हमने यह भी देखा कि संगठन की प्रक्रिया के अंत में हमें ढांचा प्राप्त होता है, जो कि दो प्रकार का हो सकता है, कार्यों के आधार पर कार्यात्मक ढांचा या उत्पाद के आधार पर विभागीय प्रभागीय ढांचा। मैं आशा करता हूं आपको ये चीजें समझ आई होंगी। अगले भाग में हम संगठन से जुड़ी कुछ अन्य महत्वपूर्ण बातों पर चर्चा करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।